हालो फैमिल वैकम बैक तो मैं चैनल विचिस प्रिया की लाइश्टाइल चो कैसे हैं आप सब आई होप आप लोग अच्छे होंगे मस्तोंगे फिट होंगे मैं भी मस्तों फिटू और अभी मैं सीथा मागदा को रेडी करके सीथा मता स्टेट पर चली गई और अब मैं आ किया उसको डाली थी फिर कट कर दी अब आगे का वीडियो देखिए कि कितना अच्छा जैमाला होता है कि मतलब तब रभु रामना जूखते नहीं है और सीता मता छोटी होती तो कैसे ही डालेगी इसलिए वो अपने देवार लक्षमन को देखती है कि आप कुछ करो तो लक पच्पन से रामनीला देखते आई हूँ पर मुझे इस साल नहीं चीज पता चली इसलिए कहते हैं ना कि ये ओवर कॉन्फिडंस मत दिखाओ कि हमको सब कुछ पता है तो रामनीला के जरीए बहुत कुछ पता चलता है मुझे खुद इस बार पता चला और पता चला ना तो चौक्ड हो गई कि जब राम भगवान की शादी हुई थी तो वह 12 साल के थे और सीता मता 6 साल 7 मेंने की ती जब उनकी शादी हुई थी मुझे ये नहीं चीज पता चली किस को ये चीज पता थी बताना ये चीज सही है कि गलत मालूम नहीं बट मुझे रामनीला के जरीए पता चला तो चले बल्ली वीडियों पर बने रहा है वीडियों इंजॉइ करिए बहुत अच्छा लगता है क्वेड़ी सीन भी होती है तो अच्छा लगता देख किये लली मुरी छोटी है आप बड़े है सिया मुरी छोटी आप बड़े है सिया मुरी छोटी दया करो बेपी लली मुरी छोटी है सिया मुरी छोटी है खड़े खड़े पगे दुखन लगे है खड़े खड़े पग दुखान लगे है भिना नाए मात रघुना थे माल नहीं पाओगे दुख जल्यो तनिकी रघुमीर लली मुरी अब प्रभू स्री राम तो छुक नहीं सकते चोंकि मर्यादा प्रशुक्तम है अपनी मर्यादा का पालन करना है साधारण कोई प्रानी होता तो सोचता की विवाह कर्वाले किसी तरह जुक जाओ जल्दी विवाह हो जाए पर मर्याला प्रशुक्तम है भगवान तो जुक नहीं सकते और माता जनक नंदनी छोटी है तो किस प्रकार से जैमाला डाले मस्तक पुतक पहुँच नहीं रही है तो जनक नंदनी जी लक्षमण जी तरह पिसारा करती है कि देवर लक्षमण तुम ही कुछ सहायता करो लक्षमण जी भी विचार करने लगते हैं कि यह दि मैं प्रत्वी को उठाता हूँ तो उसी प्रत्वी पर माता जनक नंदनी भी खड़ी है प्रभु स्रियाम भी खड़े हैं तो अपने अस्थान पे ही रहेंगे तो आखिर किस प्रकार से जैमाला पड़ता है वो देखिए जैस समय प्रभु स्रियाम लक्षमण जी को उठाते हैं और माता जनक नंदनी उसी समय समय पा जाती है और माला पहना देता प्रभु स्रियाम चंद्र की और ये जनक नंदनी की और ये रदाराम चंद्र की तो जैमाला होने के बाद अब राम जी की बरात आ रही है इतने धून धाम से राम जी की बरात आती है ना कि बापरे बहुत अच्छा लगता लिए तो आपर देखना कितना Musika लगत ये देख के तो यहाँ पर देखो खुशी रिकॉर्ड करी है मैं ना चेयर पर ही खड़ी हो गई द्रियांश को लेके क्योंकि मुझे कुछ दिखी नी रहा था मैं थोड़ी सी द्रियांश की वज़े से पीछे थी ना इस वज़े से पीछे मतलब मैं आगे बैटी थी पर कॉर्णर साइट बैटी थी कि कुछ दिखी नी रहा था तो अब रात आगे आएगी तब मैं देखूंगी तो आप लोग भी वीडियो पर बने रहना वीडियो पसंद आए तो प्लीज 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 लाइक शे और सब्सक्राइब कर देना कुछ आगे आगे इमाएगे तके कुछ दिया दिया निवीख दाना आँच धुलाख दूलाहियो प्लीज नीवीडियो परेना निशनियां खुश रहे दूला दूलाई लिया परेना निशनियां खुश रहे दूलाई लिया परेना खुश रहे दूलाई लिया परेना दूलाई लिया तेता हो जब तक दुले आप तेरे साथ बखुआ हो बखुआ हो पखुआ हो पखुआ अबाही तिया जी बाबागिचा बखुआ हो जी बाबागिचा बड़े परसंदो रहे ठापुआ हो जी बाबागिचा तो फ्रेंट्स हो गया है नेक्स्ट डे और कल है करवाद 4 तो आज है मैं 19 तारीक मैं लगा रही हूं मेहंदी अपने हाथ से क्योंकि मैं जिससे लगवाती थी तो वह मेरी पुराने सोसाइटी में रहती है तो अब बच्चा हो गया है तो अब इतनी दूर जाओं आओं तो फिर उसको भी साथ में लेना पड़ेगा इसलिए तो तुरंस हो गया तुरंसे मैं घंडे का टाइम है फटाफचे में लगा लेती हूं क्योंकि फिर छुडाना रहेगा इसलिए तो फटाफचे में लगा दे रही हूं क्योंकि और शिल्पा भी वो लिए कि दीदी मुझे भी लगा दो आके तो बस शिल्पा भी आने वाली तब तक वह आएगी जितना लगा सकती थी लगा ली अब प्रॉब्लम ही है न कि राइट हैंड में ड़ा पाऊंगी तो मुझे उम्मीद नहीं दिक री कि मैं राइट हैंड में लगा पाऊंगी इस वज़े से और सबसे बड़ी बात मेरी तो बहुत ज़्यादा नहीं है वर इनका तोड़ा सा मुझे ऐसे टेंशन होता है और कि कुकींग में भी मैं कुछ नहीं आप लोग से शेयर कर पारे हूं बिकास बहुत सिंपल सिंपल बना रही तो क्या ही शेयर कर रही इस वज़े से इनकी तवियत नहीं ठीक है मितलब स्टोन हुआ है तो डर लगता है कि वो बढ़े ना भगवान करें दवे से ठीक हो जाएगा इस वज़े से तो और मेरे को करवा चाहत वरत रहना ना उसमें भी मुझे डर लग रहा कि मेरी भी दवेतनी ठीक है मैं व्रत पूरा कर पाऊंगी कि नहीं वह भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है इस वज़े से तो लेट सी भगवान हिम्मत देंगे सब कुछ हो जाएगा तो चलिए आगे लगा देरी म्यूजिक मेरी मेंदी फाइनली लग गई है और इसमें अच्छे से या केले नहीं दिखाता कोई और दिखाए तब अच्छा बाद में दिखाऊंगी मैंने करवा चौँ देखा है अपने मन से लगाई इस बार क्योंके टाहिम नहीं था ना द्रियांश उट जाता अब शिल्पा को च मुझ से लगवारी बहुत बुनगानी हूँ मैं सो फ्रेंट्स में लेकर आगई समा यह लिए मैंने ज़रूरी होता है सब क्या अलग अलग होता है और केला लिया कच्छा करवा लिया और पान जो यादा है सब्ली दिया वगरा फ्रेश अब चल रही हो घर उसके बाद पिनाश रोगेगा और सच्री ना पनीर वगरा क्या अब तो हमेशे बनता है इस तुर नया ट्राइगरू कच्छे केले का कूफता तो कल वो सच्री बनाओं गया तो सब तयारी करके मैं आगे थी राम लिया देखने और जैसी राम लिया देखने पहुचे ना इतनी बारिश होने लगी ना तो हम आप साइट शॉप पे खड़ जैसे तो लेकिन फिर पबलिक आती है चत्री लेकर बैटती है बट लेती है मैं भी चल दूरी लेकर ही बैट ऑट क्या कर एक खड़े रहोंगी यह देखो मैं लेकर चतरी बैटी हूँ द्रियांश को भी लियू और बहुत लोग बैटे हैं बट मैं वीडियो में जादा आन क्या इनको मनता तो हम लोग भी खा लिए